आध्यात्मिक उन्नति कहते हैं कि जिस व्यक्ति के जीवन में प्रभु का स्मरण है, वह व्यक्ति रोज चैंटिंग करता है, कोई मंत्र की पूजा पाठ करता है, धार्मिक आयोजन करता है, वह व्यक्ति बहुत कम दुखी रहता है। लेकिन कलयुग में ऐसा देखा गया कि जितना पूजा पाठ करता है व्यक्ति, जितना धार्मिक होता है, जितना मदद करता है, वो भी बहुत बार दुखी देखा गया है। लेकिन कई बार हमारी ज़िंदगी में आध्यात्मिक उन्नति का योग नहीं है। हो सकता है हमें किसी और पाथ पर चलकर हमें मंजिल या शांति मिलेगी, लेकिन हम ज़बरदस्ती दो घंटे या चार घंटे पूजा पाठ करते हैं, जो कि गलत भी हो सकता है। इसलिए अगर आपकी कुंडली मिथुन लग्न, कन्या लग्न, धनु लग्न और मीन लग्न यानी तीन नंबर, छह नंबर, नौ और बारह नंबर से शुरू होती है, तो यह आध्यात्मिक चेतना आपको ईश्वर के दर्शन करवाना, साक्षात्कार करवाना, हमारे जो हमारे जीवन में मन, मस्तिष्क और शरीर में spरिच्यूल पाॅवर को भर देना का योग बनता है। इसमें भी जो लग्न के मालिक हैं, जैसे मिथुन लग्न है तो बुध, कन्या लग्न है तो बुध, धनु और मीन लग्न है तो गुरु, वो केंद्र में विराजमान हो जाए। परंतु जैसे मिथुन और कन्या लग्न है तो उसमें गुरु नहीं होने चाहिए, धनु और मीन लगन है तो उसमें बुध नहीं होना चाहिए। ये केंद्र में अगर ऐसा है तो आप समझ लीजिए कि आप spरिच्यूल पाॅवर को प्राप्त करेंगे। आप अगर ध्यान, चिंतन, पूजा पाठ किसी विशेष साधना को करना चाहते हैं तो आपके जीवन में आर्थिक के साथ साथ मानसिक और आध्यात्मिक उन्नति तय है। इसके लिए आप चाहें तो अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण भी करवा सकते हैं ताकि और अधिक जानकारी मिल सके। आपका शानदार दिन गुजरे, यही मैं ईश्वर से प्रार्थना करते हुए अपनी जुबान को यहीं विराम देना चाहता हूं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।